ओम शांति। आज 15 जनवरी 2023 है और प्यारे बाबा ने हम बच्चों को कहा कि जितना वर्तमान संगम पर हम राज दुलारे बनते हैं, उतना ही हम भविष्य में राज्य अधिकारी बनते हैं। हमें अपनी चेकिंग करनी है कि हमारे संगम युग की संपत्ति, हमारे संगम युग की सुख शांति, हमारी कर्म इंद्रियाँ जितनी जितनी ऑर्डर प्रमाण चलती हैं, हमारे अंडर रहती हैं। हमारा राज्य जितना वर्तमान में ठीक है, उतना ही लंबे समय और ठीक ठाक राज्य हमें भविष्य में मिलता है। बाबा ने आज हमें वरदान दिया, बैलेंस की विशेषता को धारण कर सर्व को ब्लेसिंग देने वाले शक्तिशाली सेवाधारी भव। सबसे बड़ी सेवा है ब्लेसिंग्स की सेवा। शक्तिशाली सेवाधारी अपने मस्तक के द्वारा, अपने नैनों के द्वारा सेवा करता रहता है और वर्तमान समय इस सेवा की आवश्यकता है कि हमारे द्वारा लोगों को ब्लेसिंग्स प्राप्त हो, दुआएं प्राप्त हों। चाहे हम कुछ कहें या न कहें, लेकिन हमारी आत्मिक दृष्टि, हमारी आत्मिक वृत्ति ये सेवा करती रहे। और इसका एग्जाम्पल प्यारे बाबा थे। कई कहेंगे हमने बाबा को तो नहीं देखा, लेकिन हमने दादियों को देखा कि केवल उनके दर्शन के लिए, उनको दूर से देखकर ही लोगों को ब्लेसिंग्स अनुभव होती थी। वो तभी हो सकती है जब हमारी आंतरिक स्थिति शक्तिशाली हो और हमारे जीवन में बैलेंस हो। लव और लॉ का बैलेंस, अपनी सेवा का और स्व पर अटेंशन का बैलेंस, अपने आप को श्रीमत पर चलाने का बैलेंस। जितना जितना हम बैलेंस में चलना सीख जाते हैं, बैलेंस में रहने वाला दूसरों को ब्लेसिंग्स दे सकता है, क्योंकि वो स्व भी उन्नति को प्राप्त करता है और दूसरों के लिए भी वो एक उन्नति का साधन बन जाता है। तो हमें अपने जीवन को बैलेंस से चलाना है, अपने आप को शक्तिशाली रखना है कि हम अपनी आत्मिक स्थिति से हर एक आत्मा को ब्लेसिंग्स दे पाएं।
जो कोई भी हमें देखे, जो कोई भी हमारे संपर्क में आए चाहे न आए, लेकिन वो हमारे द्वारा कुछ न कुछ प्राप्ति करे। और इसके लिए हमें अपने अंदर के छोटे से छोटे नेगेटिव विचार को समाप्त करना होगा। इस पे हमें पूरी अटेंशन देनी होगी। ओम शांति।